This is IMT News. देखती आंखों सुनते कानों आपको रख्शंदा जाहिद का सलाम। आप देख रहे हैं IMT news from London. आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है किसी तारुफ की मोहताज नहीं, श्रीलंका से हैं, बहुत बड़ी सियासी शख्सियत हैं, सोशल वर्कर हैं और हर दम हर वक्त हर किसी की मदद के लिए बिल्कुल तैयार। आप पहचान गए होंगे हमारे साथ श्रीलंका के नाम से ही मोहतरम जनाब Shiraz Yoonus साहब। आइए इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं शिराज साहब?
वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम ठीक हैं रख्शंदा जी, आप होप आप लोग ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, हम बिल्कुल खैरियत से हैं और बस हम चाहते हैं एक दफ़ा फिर से हमने आपको इनवाइट किया, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला।
हम
तो आप प्लीज़ हम आगे का जो लाहे अमल है हम उसके बारे में बात करना चाहते हैं, आप समझ गए होंगे तो प्लीज़ उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
जी, एक्चुअली IMT News के हम बहुत आभारी हैं कि ये अपॉर्चुनिटी आपने, एक मौका आपने वापस दिया हमें। भाई और बहनों, मैं एक खुशखबरी लाया हूँ एक्चुअली आप सबके लिए, क्योंकि आपने देखे होंगे कि हमारा विजन और मिशन दोनों एक ही जगह पे जाता है, वो है एजुकेशन। और इस सोच के पीछे जो शख्सियत है वो भी जाने मानी शख्सियत है, जो सोशल एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट है पिछले पांच दहाइकों से, पचास साल से ऑल ऑलमोस्ट फॉर ह्यूमैनिटी। और वो सोच उमर मेमन साहब जो लंदन में हैं उन उनकी है एक्चुअली। तो हमने तो खुशखबरी ये देनी है कि अल्हम्दुलिल्लाह आज चौदह मई 2024 को हम लोगों ने ये ऐलान कर रहे हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन नई जो कौम की खिदमत के लिए और ह्यूमैनिटी की, इंसानियत की खिदमत के लिए आ रही है, उसका नाम है Universal Memon Organization. अल्हम्दुलिल्लाह, जी हाँ भाइयों बहनों, साथियों और बच्चों, ये आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, ये कौम की ऑर्गेनाइजेशन है, ये पूरी ह्यूमैनिटी की ऑर्गेनाइजेशन है। इसकी सोच उमर मेमन साहब की है, क्योंकि उन्होंने बहुत सी सोचें जो एजुकेशन के ऊपर है और वो जो इन IT education खास करके, जो क्योंकि जो फ्यूचर है और उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और वगैरह सब स्कोप्स आएंगे और आते रहेंगे। और हम लोगों ने जो काम शुरू किया है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उसे रोका नहीं है, क्योंकि एक टीम तैयार हुई है और ये काम इंशाल्लाह जारी रहेगा।
माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो शिराज भाई, और एक नई उम्मीद नई किरण के साथ माशाल्लाह से हम एक बार फिर एक साथ हैं और हमारी मेमन कम्युनिटी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, हमारी नौजवान नस्ल के लिए जिनको हम पीछे नहीं रहने देना चाहते।
और हम लोग ऐसी सोच रखे हैं कि किसी को भी हम आधे रास्ते पे नहीं छोड़ेंगे। इंशाअल्लाह उनके साथ सफर शुरू किया है तो मंजिल तक इंशाअल्लाह हम पहुंचाएंगे और अल्लाह ताला उसके वसाइल और उसके रास्ते खोल देगा हमारे रास्ते। जैसा हमने पढ़ा है हिस्ट्री में कि आपकी नीयत साफ तो मंजिल आसान, रास्ते खुद ब खुद खुल जाएंगे और साथी खुद ब खुद कारवां में आते रहेंगे, आते रहेंगे और हम हमारी मंजिल की ओर बढ़ते रहेंगे इंशाअल्लाह।
मंजिल आसान, बिल्कुल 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 बिल्कुल, हमारा काफिला तैयार हो जाएगा। तो आगे का क्या लाया अमल है, अ, बच्चों के लिए क्लासेस कब से स्टार्ट होनी है, सब आप बताएं प्लीज बच्चों के लिए, ताकि उनको भी हो, क्योंकि ये हम इंतजार कर रहे हैं कि माशाल्लाह से क्लासेस दोबारा से स्टार्ट हो, हमारे नए कोर्सेज आ रहे हैं जो, उसके बारे में बताइए।
एक्चुअली मैं पहले बच्चों से तहे दिल से ये जो बीच में जो पॉज आई थी, रुकावट जो आई थी, उसके लिए माफी चाहता हूँ, क्योंकि कुछ चीजें हम लोगों ने अच्छी बेहतर बनाने के लिए कोशिश की और वो चीजें अभी अमल में आएंगी इंशाअल्लाह। और बहुत जल्द आपको मेरे ख्याल से पंद्रह से बीस दिन या एक महीने के अंदर उम्मीद कर रहे हैं कि हम लोग क्लासेस फिर से शुरू करेंगे और नए सब्जेक्ट्स भी उसमें होंगे और इंशाअल्लाह हम लोग एक एक स्टेप से आगे आएंगे, ताकि पहले हम सोच लेंगे कि जो बच्चे ये कोर्सेस लेना चाहते हैं उनकी राय भी हम जानना चाहेंगे, क्योंकि ये चीज हम उनके आगे डालेंगे कि हम उनके सामने रखेंगे कि हम ये करने जा रहे हैं आपकी इसमें, क्योंकि आजकल के बच्चे हैं ना हमसे भी बहुत ज्यादा तेज हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये चीजों में जो कंप्यूटर IT बोले हमसे भी ज्यादा उनको नॉलेज है, तो it will be better. हम लोगों ने हमारी टीम से भी डिस्कस किया है। और एक और बात, ये आगे ले जाने के लिए एक चीज मैं भी ये चाहता हूं कि हमारे जो ट्यूटर्स हैं उनसे भी एक दो से भी बातचीत हुई हमारे कुछ टीम मेंबरान से, तो वो भी यही चाहते हैं कि हम ये काम जल्द से जल्द शुरू करें और ये काम आगे तरक्कियात एक मोड़ पे हम इंशाल्लाह लेके जाएंगे। और एक और बात कहनी है कि उमर मेमन साहब ने जो ये सोच रखी है अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि एक चीज हमने देखी है कि आदमी इंसान फना होता है लेकिन उसकी सोच कभी फना नहीं होती। ये चीज फना तो हम हम मट्टी से बने और मट्टी में ही जाके दफन हो जाएंगे इंशाअल्लाह।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये हमारा वक्त कब आएगा हम नहीं जानते, लेकिन हम हर चीज के लिए तैयार रहते हैं, क्योंकि जो फील्ड में मैं हूं उस फील्ड में कुछ भी हो सकता है और जैसे मैं बात कर रहा हूं उसमें तो और भी, क्योंकि हमारी भी फैमिली है और हमारे भी बच्चे हैं, लेकिन ये चीजें अगर हम आगे नहीं आएंगे तो ये सोच दब जाएगी। और ये सोच ऐसा है कि प्लास्टिक बॉल को जो होता है गे, गेंद को, आप प्लास्टिक गेंद को पानी में जितना भी डुबा डुबा के रखेंगे लेकिन वो बाहर उबल के आती है। ऐसी सोच है उमर मेमन साहब की कि एजुकेशन के लिए हमने जो ये एजुकेशन नाम की जो गेंद हमने पानी में रखी है, लोगों ने दबाने की कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज उबल के वापस ऊपर आ गई है। और कहते हुए खुद की बातें खुद कहना मुझे नहीं मालूम, कहा गया मुझे कि आप ही बता दीजिएगा कि हमारे जो मेंबरान हैं वो कौन कौन से ओहदे पे कौन कौन किस किस शख्सियत है करके, तो आपकी इजाजत हो तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि
जी जी जरूर, बिल्कुल बिल्कुल। देखें शिराज भाई, वही बात आगे मैं थोड़ा सा कहना चाहूंगी कि इंसान का जो काम होता है उसी की वजह से उसका नाम जिंदा रहता है। तो आप लोगों की सबकी मिलके जो सोच चल रही है तो जाहिर सी बात है हमारा मिशन रुकना नहीं चाहिए।
अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाअल्लाह जी,
इंशाल्लाह।
और ये <clears throat> ये यूनिवर्सल मेमन ऑर्गेनाइजेशन की चेयरमैन के हैसियत से मुझे उमर मेमन साहब ने इनवाइट किया और मैं उस काबिल हूं कि नहीं ये आप लोग ही डिसाइड करेंगे, लेकिन मैंने वो इनविटेशन एक्सेप्ट किया है क्योंकि ये साथ चलने का एक मौका मुझे मिला है। पौधे तो टेम्पररी होते हैं लेकिन सोच और मंजिल बस एक होती है, उसकी कोई औहदा रहे ना रहे हम उस उस पे काम करेंगे। लेकिन मैं उमर मेमन साहब का और बाकी मेम्बरान का बहुत शुक्रगुजार हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि ये मौका मुझे दिया है कि यूनिवर्सल मेमन ऑर्गेनाइजेशन का चेयरमैन के हैसियत से मुझे इन्होंने ये दावत दी है और मैंने ये कबूल की है। और हमारे वाइस चेयरमैन के हैसियत से हमारे साथी हनीफ शेखानी साहब वो हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और उन्होंने भी ये कबूल किया है।
माशाल्लाह। ठीक।
और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं हाजी पटेल साहब, वो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने प्रेसिडेंसी की भी एक्सेप्ट कर ली है। और हमारे सेक्रेटरी जनरल अल्हम्दुलिल्लाह नूर मोहम्मद पटेल साहब है हमारे सेक्रेटरी जनरल।
माशाल्लाह। माशाल्लाह।
सो अल्हम्दुलिल्लाह ये बात है। और आपको तो मालूम है कि जिनकी सोच वही फाउंडर कहलाते हैं और जिनकी सोच है वो है उमर मेमन साहब, यूनिवर्सल मेमन ऑर्गेनाइजेशन।
सही बात।
इन्होंने बहुत सी बहुत सी संस्थाओं को उन्होंने <laughs> आ, सोच दी है, लेकिन वो इंशाअल्लाह हम ये कोशिश करेंगे कि मंजिल तक पहुंचाएंगे और उमर मेमन साहब की सोच जो है वो इंशाअल्लाह आगे भी हम लेके जाएंगे ताकि हमारे बाद आने वाले जनरेशन इसको कंटिन्यू कर। Youth are the future leaders, नौजवान ही आगे के लीडर्स हैं, जो लीडरशिप क्वालिटी हमको उनमें बढ़ानी है। हर इंसान, every person is a leader, you just have to cut and polish. जैसा कहना कि हर इंसान एक हीरा है, बस उसको पॉलिश करके, उसको कट करके, उसको शेप में लाना ही एजुकेशन का मकसद रहता है और इंशाअल्लाह उसमें हम कामयाब रहेंगे। एक आखिरी बात मैं कह, कहना चाहता हूं कि आजकल के लोगों की जो सोच है वो बहुत भटकने वाली सोचे हैं। हम सीधा लाएंगे उनको, उनके मिशन को उनको समझाना है, क्योंकि ये आगे आने वाला दौर बहुत क्राइसिस का होगा और बहुत ही कठिन परीक्षा में होगा। It it's going to be a test for everyone. आपको मालूम है कि आजकल जो भी है वो IT के ऊपर ज्यादा डिपेंड कर रहा है। हम अभी भी बात कर रहे हैं जूम टेक्नोलॉजी से। This also an an invention of artificial intelligence and of course uh, information technology. Both are amalgamated together. So we will make it a point to, inshallah, reach our destination. So I would love to uh, hand over some questions if you have. You're free to ask me. आप मुझे पूछ सकती हैं। और एक और है कि मैं ये मेमनी जबान में भी एक ये ओहदों का जो है और ये ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बस मैं डेढ़ मिनट और लूंगा आपसे।
Why not? बिल्कुल जरूर जरूर बिल्कुल बिल्कुल जी जी शिराज भाई जरूर जरूर बिल्कुल बिल्कुल आपको पूछने की जरूरत नहीं है आप प्लीज।
जजाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह, जजाकल्लाह खैर। भाई और बहनों, हिकिड़ी ख़ुशख़बरी गिनी ने असां आविया आहियूं हेॾा। ई अॼु अहिड़ी चीज़ आहे की पंहिंजी क्लासेस जो आर्टिफिशियल ए आई जी क्लासेस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जी क्लास, IT classes जो वियूं थोरा ॾींहं लाइ कने कोई बि हालात जे लिए बंदि करण में आवियूं, थोड़े ॾींहं जो वक़फ़ो रमज़ान बि बि। सो अल्हम्दुलिल्लाह असां बसि कुझु ई दिनों में हिकिड़े महीने जे अंदरि में इंशाअल्लाह पंद्रहं वीह ॾींहं पंजीह ॾींहं अंदरि में महीने ॾींहं अंदरि में असां वापिसि शुरू करण वारा आहियूं। लेकिन असां सामने हिकिड़ी ख़ुशख़बरी गिने आविया आहियूं, यानी कि नवी संस्था, नवी ऑर्गेनाइजेशन, Universal Memon Organization जो पंहिंजा उमर मेमन भाउ ने जी सोच आहे कुल के इंसान फना थी सघे थो, इंसान मिटी जो बणियलो आहे, इंसान फना थी सघे थो, लेकिन उनजी सोच फना न थींदी। सो ई सोच खे अॻियां गिनी अचण लाइ करीने ई कमु करण लाइ कने ई कमु हिकिड़ी ग्रुप हिकिड़ी कमिटी हिकिड़ी असां अल्हम्दुलिल्लाह बनाया आहियूं। ने उनमें मूंखे दावत ॾियण में आवियो की इन जी चेयरमैनशिप आउं गिना ने आम इन जा काबिलिया के ना ई आई लोग डिसाइड करना कुरेला के ई चीज़ हिकिड़ी चीज़ आहे कुल के जिन जी सोच आहे उन अॻियां अची वियो खपे। आउं चाहिंदो आहियां, लेकिन इन जी रिक्वेस्ट आहे सो आउं उन ते हामी भरी गिरूं ने अल्हम्दुलिल्लाह पंहिंजा वाइस चेयरमैन आहिनि हनीफ शेखानी भा ने प्रेसिडेंट जो आहिनि हाजी पटेल साहब आहिनि ने पंहिंजा जो सेक्रेटरी जनरल आहिनि Universal Memon Organization जा उहो आहिनि नूर मोहम्मद पटेल भा। ने अल्हम्दुलिल्लाह ऐं त बधे ख़बर आहे कुल की सोच जिन जी आहे फाउंडर आहिनि जो पंहिंजा उमर मेमन साहब आहिनि। ई बहु ज बहु ज सारी ख़बर आहे कुल के ई चीज़ मिशन जो आहे एजुकेशन जो ई इंशाअल्लाह उभेनी कुल के कारो थोरो रुके थो हिकिड़ो वक़्फ़े लाइ ने इन जा बाद सीधो ई अची ने अॻियां वञे थो पोइ जी मंज़िल लाइ करीने। पंहिंजे कारवां में जो बि अची रहिया आहिनि असां उन खे तहे दिल से वेलकम करूँ था ने इंशाअल्लाह ई चीज़ अॻियां गिनी वञण लाइ करीने आई जो लोग जो साथ ने आई लोग जी दुआयूं खपनी कुल के दुआयूं ना जो कोई भी कम हासिल न थींदो, कोई भी कम फतेह न थींदो। कुल के हमारे डिप्टी सेक्रेटरी जनरल है राहिल बगार साहब जो उन्होंने उन्होंने भी टीम में आने के लिए राजी हो गए अल्हम्दुलिल्लाह और हम उनको वेलकम कर रहे हैं क्योंकि यंग है मुझसे तो यंग है बहुत सो अल्हम्दुलिल्लाह I would love to work with him with experience people जो हैं हमसे भी उम्र में बड़े हैं उनकी उनकी जो उनके तजुर्बे हम ले रहे हैं क्योंकि बगैर फीस लिए आपको ये यूनिवर्सिटीज में से आपको इल्म मिलता है तालीम आपको भी मिलती है हम भी सीखते रहते हैं। सो, ये बात कहनी थी राहिल भगत साहब को भगत साहब को हम वेलकम कर रहे हैं। अनाकरी ॻाल्हि चुनी भी आए लोग कि जे पंहिंजा डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल जो आहिनि उहो राहिल बगार साहब आहिनि। एक्चुअली राहिल बगार बाने वो जवान आहिनि माशाअल्लाह ने इन जी विज़न बि आहे ने इन बि कम लाइ करीने को के विज़न ना रनि था मारू आंजो आंजी नीयत ना रनि था ने आंजो कम करो आई नारी रिया आहिनि। इन में जा चम ना कारवां में सारा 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 माशाअल्लाह साथी अचनि था असां भेगो ने बदेंसी कना अनाकरी ख़ुशख़बरी आहे कि हर चीज़ में पा दुआ मंगो था कुल के केतिरा ग़ज़वा थिया आहिनि पंहिंजे में बैटल पंहिंजी इस्लामिक हिस्ट्री में नारी गिनो गज़वा खंदक गज़वा तबूक गज़वा उहद हर चीज़ हर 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 गज़वे में पा अची ने दुआ से अल्लाह ताला पाण ई परेशानीअ से अॻियाँ गिनी आवियो आहे ने अल्लाह बचाईंदो आवियो आहे ने पंहिंजी मीडिया टीम जो आहे उन जा हमेशा पा शुक्रगुज़ार आहियूं था स्पेशली I M T जा जो होस्ट आहिनि रक्षंदा ज़ाहिद जी इन जी त हम तारीफ़ करा कम है कुल के माशाअल्लाह जितिरा बि मेंबरान आहिनि इन खे पाण ॾिसूं था जे हर एक नवे नवे किस्म से इन्हें जा सवाल अल्हम्दुलिल्लाह अची रहिया आहिनि और हम आपके शुक्रगुजार हैं रक्षंदा जाहिद जी क्योंकि आईएमटी जब है ये आईएमटी मीडिया की वजह से आपका रीच होता है वो हम आपके शुक्रगुजार हैं और स्पेशली
शिराज भाई
जी।
हम आपके शुक्रगुजार हैं आप लोग एक यूनिवर्सिटी हैं हम आपसे सीख कर आगे बढ़े। हम आप मतलब आप जो अपनी लाइफ आपने गुजारी स्ट्रगल आप लोगों ने आ, उसमें आ, उमर मेमन साहब हैं या हनीफ शेखानी साहब हैं या आप हैं या हमारे राहिल भगड़ साहब हैं या नूर भाई हैं और हमारे हाजी पटेल साहब हैं आप लोग एक हमारी यूनिवर्सिटी है हमारी यूथ के।
अल्लाह
और हम इस यूनिवर्सिटी से जब पढ़ के निकलेंगे तो सोचे फिर माशाल्लाह कहाँ से कहाँ पहुंचेंगे।
एक और चीज है कि आपकी अल्लाह ताला कह रहा है कि कौम जब वो नहीं सुधरेगी तो किसी और से मैं काम लूंगा। उलमा को इसके बारे में ज्यादा है कि आप नहीं काम करोगे मैं दूसरों से काम लूं।
बिल्कुल।
इसलिए हमको अगर एक जिम्मेदारी सौंपी जाती है तो हमें वो काम करना है।
देखें।
लोग पूछ रहे हैं कि Shiraz Yoonus आप जिस मुल्क से ताल्लुकात रखते हैं उस मुल्क के लिए आपकी कंट्रीब्यूशन क्या है? मैं कौम की लेवल पे नहीं सोचता, मैं इंसानियत की लेवल पे और मुल्क के लेवल पे अल्लाह ताला ने पहुंचाया है, क्योंकि बहुत से काम हमसे लेने वाले थे कौम की हैसियत से लेकिन नहीं लिया गया, reason better known for them, but अल्लाह ताला ने इंटरनेशनल लेवल पे एक मुल्कियात लेवल पे और इंटरनेशनल मेमनों के बीच में ये काम ले रहे हैं, सो हम उनके बहुत आभारी हैं। हम अभी भी हमारी कौम से भी हम आ, काम करना पसंद करेंगे और हम ये चाहेंगे कि साथ मिलके काम करें। ये काम अकेले का नहीं है, ये कारवां का है, मैं बोल रहा हूँ। सो ये कारवां एक साथ चलेगा तो मंजिल आसान, क्योंकि इधर भी बच्चे हैं और इधर भी पढ़ने वाले हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे उनको भी ये आगे ले जाने के लिए। और हमारी जो सोच अभी है, इसकी main switch, I would call him transformer. हम तो खाली मेन स्विच और ट्रिप स्विच है, ट्रांसफॉर्मर है उमर मेमन साहब। सो ये ट्रांसफॉर्मर में जितना पावर है, तैंतीस हजार वोल्ट से ज्यादा है। एक ट्रांसफॉर्मर में तैंतीस हजार वोल्ट का होता है। हम उनसे हम पावर लेंगे और इंशाअल्लाह हम आगे ये सोच पहुंचाएंगे ताकि हमारी आने वाली कौम को ये फायदा हो।
बिल्कुल।
एक और चीज मैं कहना चाहूंगा, एक एग्जाम्पल याद आ गया। असां अगर इंसान जी सोच हुई थी ना, वो बहुत जरूरी हुई थी। असां त सम्झो मेन स्विच ने ट्रिप स्विच हूं, लेकिन मेन ट्रांसफॉर्मर है उमर मेमन पा कुले जिने जी सोच आहे ट्रांसफॉर्मर में कम से कम तैंतीस हजार वोल्ट हूंदा अकड़े ट्रांसफॉर्मर में, उनसे कना वधू ई पावर पा गिनी ने पा ई पावर के पा अची ने जवानी के सोपन जी का ने इंग्री जो जो ई सोच कर लाई जो टीम अल्लाह ताला दीनी है, अल्लाह के बहुत शुक्रगुजार करूँ ता अल्हम्दुलिल्लाह कुल्ला के ई सोच के नरो आंजी नीयत साफ़ होनी ता मंजिल आसान है। ई चीज हम इलाही चूरियो या कि असां बेगा Universal Memon Organization में जो जुड़ा इन बच्चा बच्चू बदे माशाल्लाह हाईली क्वालिफाइड ने हाईली इंटेलिजेंट है। ये बहुत जरूरी है कि अकरी चीज आए अची रे गिनी वनो ता अॻियां त आंखे गिनी वञण वारा भी नॉलेजेबल खपनि। ई चीज नॉलेज अकरी आए जो आए जितरो वाटना इतरो इल्म जितरो बांटना इतरो बढ़नो, पैसा जितरो बचाइना उतरो अटके में रहनो, पर इल्म जितरो बांटना वो आए और भी कम अचनो, इडा लाइ भी कम अचनो ने आख़िरत लाइ भी कम अचनो।
बिल्कुल।
तो ई चीज़ आम इलाही चवां थो जे पंहिंजी अॼु ओहदा असां मेन जो ओहदा आहिनि उहो डिक्लेयर करी आया आहियूं ने इंशाअल्लाह अॻियां वञे जो जो भी पंहिंजी टीम पे गाए जो जो ओहदे में बधे असां इंशाअल्लाह चूंदा आहिनि। असां एजीएम भी बरकाइना आहे, असां मीटिंगूं बरकाइना आहे, बधे आई के बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी हूंदी, कोई भी कम छुपीने नहीं करूं, असां जो भी कम करना है असां आई के साथ में रखीने करना है इंशाअल्लाह। हाँ, मशवरो असां गिनना है नहीं, मशवरे में आंजी राय भी असां गिनणो चाहिना है, जो कि हर चीज में मशवरे में बरकत होती है, हमेशा भी चवां थो। ने अकड़ो जहाज़ के ज़रिए अकड़ो आम ऑर्गेनाइजेशन अकड़ी के नारा तो अकड़ी जहाज़ जेरो अकड़ो कैप्टन था वो तो शिप जो अकड़ो कैप्टन हुए तो, लेकिन उनमें इंजीनियर्स हूंदा, उनमें ॿिया मेंटेनेंस हूंदा, उनमें को को पायलट हूंदा शिप जा, तो ई बधे ॿिया सेलर्स हूंदा, ई चीज वना जो अकड़ो जहाज़ पोते जी मंजिल ते पुजे नथो। इनमें इनके तूफान, इनमें बारिश, इनमें हर चीज इनके फेस करी खपे थी, जो कि असां करना अभी आयूं ने इंशाअल्लाह अॻियां भी उन अल्लाह जी मदद से असां ई बधे ओवरकम करना है। अल्लाह के पंहिंजी नीयत साफ तो मंजिल मंजिल आसान। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।
बहुत वालेकुम अस्सलाम। बहुत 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 शुक्रिया शिराज भाई, आपकी बातें, आपकी विजन हमारा सबके सामने, किसी को बताने की जरूरत नहीं है, सब अच्छी तरह से जानते हैं। बस हमारा मिशन माशाल्लाह से कंटिन्यू रहेगा, लोग आते जाएंगे, मिलते जाएंगे और नीयत साफ हुई तो मंजिल आसान।
बिल्कुल
सबसे बढ़कर। और बाकी वो बात आपकी कि बेशक अल्लाह ताला ने कहा है कि मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है कि मैं इनकी जगह दूसरे लोग ले आऊं, मेरे लिए कोई ये मुश्किल बात नहीं। अल्लाह ताला वसीला बनाने वाला है। हमारी नीयत साफ है, हम सब एक साथ हैं, हम सब एक मुट्ठी में है, मुट्ठी है हमारी जो कोई तोड़ नहीं सकता। तो इंशाअल्लाह ताला फिर बातचीत रहेगी, हम सब मिलके दोबारा से आपको आ, और मैं चाहूंगी कि मैं वर मेमन साहब को भी, हनीफ शेखानी साहब को भी, सबको एक साथ हम लें आईएमटी पे और एक साथ हम सबसे बातचीत करें इसके बारे में और लोगों को बताएं।
जज़ाकल्लाह खैर।
बहुत बहुत शुक्रिया, काफी टाइम ले लिया मैं हम लोगों ने आपका।
जज़ाकल्लाह।
इंशाअल्लाह फिर बातचीत रहेगी और इजाजत दीजिए हमें। अल्लाह हाफिज।
अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।
बहुत शुक्रिया। आप देख रहे थे IMT News, मैं हूँ रख्शंदा जाहिद।
जज़ाकल्लाह।
और आज की अच्छी बात, जैसा कि शिराज साहब ने कहा कि इल्म बांटने से बढ़ता है, आइए और हमारे साथ शामिल हो जाइए। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। Rakhshanda Zahid, IMT News, London.